हेलो नमस्कार सभी सात्यों का स्वागत है जील चोधरी यूटूब चैनल पर आज हम एक विसेज भरती परिक्षा का जो नोटिफिकेशन है उसको लेकर के चर्चा करेंगे राजस्तान लोक शेवायोग अजमेर द्वारा राजस्तान परसासनिक शेवा का नोटिफिकेशन ज जैसे आप पद देख सकते हो 905 पद आपको नजर आएंगे और यहाँ 905 पदों के अगर हम बात करें तो जैसा कि आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर देखेगा 905 पद है जिसमें से राज्य सेवा के आपके 424 और अधिनस्त सेवा के आपके 4211 पद है देखेगा यहाँ पर मुख्य पदों की जो संख्या है वो आपके इस परकार से है राजस्तान पर सास्निक सेवा के 67 पद है राजस्तान पुलिस सेवा के 60 है RTS के 130 है सेहकारी सेवा के 46 है प्लानिंग सर्विस के 3 है जेल डिपार्टमेंट के 8 है राजस्तान उद्योग सेवा के 11 है तो इस परकार यह जो 424 पद है यह हमारे राज्य सेवा के है रिसी परकार से 481 पद यह अधिनस्त सेवा के है और इसमें से सबसे चर्चितों सबसे इंपोर्टेंट अगर बात करें तो आपको यहाँ दिख रहा होगा राजस्तान तैसिल सेवा के RTSM कहते हैं इसके 102 पद आपको नज़र आईंगे इसी परकार TSP एरियाज में 12 पद हैं यह आपके तो इस परकार से यह कुल 424 पद पर सासनिक से वाके हैं राज्य से वाके हैं और 481 पद आपके अधिनस्त एलाइड सर्विसेज के हैं आगे अगर देखें तो इसमें बात कर लेते हैं कि और क्या विशेज है तो देखेंगा योग्यता कि अगर हम बात कर ले तो योग्यता कम से कम ग्रेजियो सना तक इसके लिए निवारिया है आयू सीमा मीनिमम ट्वंटी वन और मैक्जिमम फोटी केटेगरी वाइज फिर छूट है 21 साल कम तक पूरी हो जानी चीए एक एक दो जार चोईस याने कि एक जनौरी दो जार चोईस को प्रार्थी की उम्र मीनिमम 21 वर्स हो जानी चीए लेकिन मैक्जिमम किसी भी सुरत में 45 को क्रोस नहीं होना चाहिए अगर देखे आयू छूट तो SC, ST, पिछड़ा वर्ग और अती पिछड़ा वर्ग और EWS में 5 वर्स की छूट है इसी परकार SC, ST, पिछड़ा वर्ग, अती पिछड़ा वर्ग आर्थिक रूप से कमजोर जो महिला वर्ग है उनको 10 साल की छूट है सामाने वर्ग की अगर महिला है तो उन्हें पांच वर्स की छूट है और विड़ो एंड डाइवोर्स वोमेंज में मैक्जिमम एज की कोई लिमिट नहीं है तो ये तो इसकी उम्र को ले करके बात हो गई जो सबसे इंपोर्टेंट इसमें आपके है एक्जाम कब होगी तो देखेगा एक्जाम आपको यहां दिखेगी सिप्टम्बर और अक्टूमर महा में यहां देख सकते हैं सिप्टम्बर और अक्टूमर महा में आपके यह एक्जाम आईजित होगी आविदन कब से शुरू होंगे तो आविदन आप देख सकते हैं आपके एक जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक रातरी 12 वजे तक आविदन कर सकते हैं इसमें आविदन आपके ओनलाइन होंगे और आपको सबको पता है कि SSO IDNUAR यह है और One Time Registration पर्थमबार आपको करवाना होगा जिसमें आपके पास सभी information सा आपके पास उपलब्द होनी चाहिए नाम, पिता का नाम, डेट ओबर्थ, सेकेंडरी, आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर कार्ड जो भी है सभी दस्तावेज One Time Registration के माद्यम से आपके होगा और Citizen Apps जो कि आपके SSO ID में मिलेगा जो Non Government है उनको आपके Citizen Apps पर मिल जाएगा जिनको जो Government Service वाले हैं जो आविदन करना चाहते हैं उनको वहाँ अपने SSO ID से आविदन कर सकते हैं Online नाविदन पत्र में संसोदन समंद्र सूचना तो आपके OTR प्रोफाइल से यह भरा जाएगा तो इसमें अगर बाद में किशी परकार का संसोदन अगर करते हैं तो 500 रुपे अपने पास सुल्क लगेगा लेकिन यह हैं Online सुद्धी करन भी एक्जाम से 45 दिन पूरू है 10 दिन के लिए Edit Form आपको खुलेंगे वहां सिरफ फोटो नाम पिता के नाम जनम तीती और लिंग के अत्रिक्त संसोदन किये जा सकते हैं तो ध्यान पूरुक आवितन करना चाहिए ताकि संसोदन की जुरूत नहीं हो प्रिलम्स में 200 मार्क्स आपके होंगे और 3 गंठे का समय होगा इसी परकार मेंस में देखा जाए तो आपके 4 पेपर होंगे पेपर 1, GS1, GS2, GS3 और हिंदी और इंग्लिज यानि कि लेंग्वेज के पेपर होंगे इसके बाद में आगे की परकरिया में ये साक्षात कार वगर आपके उसमें होते हैं अगर देखा जाए तो इंपोर्टेंट जो बाते हैं वो हम देख सकते हैं कि इसमें सबसे इंपोर्टेंट जो आपने देखा कि आविदन कबसे होंगे तो ध्यान रकना 1 जुलाई 2023 से 31 जुलाई 2023 तक रातरी 12 बजे एक्जाब सित्वर और अक्टुम्बर माह में होगी 2023 में तो जिन विद्धार्टियों का सपना राजस्तान परसासनिक सेवा में जाने का है वो अपनी तैयारियों में जुट सकते हैं पद आपको जैसे पहले बताए जा चुके हैं कि 905 पद है यह राजस्तान लोक शेवाइब ने 28 जून को नोटिफिकेशन जारी किया था राज्य शेवा के 424 और अधिनस्प के 408 इसी परकार की और कुछ सूचनाओं के साथ पुने मिलेंगे जीहल चोधरी यूटूब चैनल पर और इसकी कंप्लेट जानकारी जो है यह नोटिफिकेशन से समदेश आपको इसके यूटूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा धन्यवाद जेहिंद जेवारत